फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी modicare में ज्वाइन होने के बाद KYC क्यों इतना इम्पोर्टेंट है। और KYC इतना ही इम्पोर्टेंट है जो आप अगर अप्रूव नहीं होता है ना तो आपको कोई तरह का किसी भी तरह का बेनिफिट नहीं मिलेगी। तो KYC आप ज्वाइनिंग जब होते हो तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो लगती है KYC लगती है, then second documents PAN card and third जो हम लोग अकाउंट बुक का फ्रंट पेज लगती है, और एक लगती है जैसा पासपोर्ट। तो ये चार जो डॉक्यूमेंट है ना, ये चार डॉक्यूमेंट में तीन चीज़ मेन होती है। तो नॉर्मली जिसमें जिस डॉक्यूमेंट में ना आपका एड्रेस और फ़ोटो दोनों ठीक रहती है, अच्छा से रहती है, तो उसे एज ए कॉमन तौर पर हम लोग उसको यूज़ करते हैं। तो नॉर्मली हम लोग आधार कार्ड में और आधार कार्ड में आपका नाम, एड्रेस और फ़ोटो अच्छे से रहती है तो उसी को हम लोग यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले जैसा लॉगिन किए, modicare में आप लॉगिन किए, आप ज्वाइनिंग इस थ्री डॉक्यूमेंट से हो गए। अच्छा, ज्वाइनिंग होने के बाद आपको एम सी ए नंबर मिल गया और पासवर्ड मिल गया। तो modicare में लॉगिन करने के बाद आप एम सी ए नंबर लिख लिए, पासवर्ड लिख लिए। सपोज़ आप अपना डाउनलाइन का करने चाह रहे हैं तो अगर एम सी ए नंबर नहीं मालूम होगी तो आप क्या करेंगे, मोबाइल नंबर उसे लिख के फिर उसको आप वेरिफिकेशन कर सकते हो, ठीक है। तो जैसा मैं यहाँ पर अपना एम सी ए नंबर लिखी हूँ और ये मेरा पासवर्ड लिखी हूँ, देन रिमेंबर मी और साइन इन करती हूँ। साइन इन करने के बाद लिखा है हाई सीमा प्लैटिनम डायरेक्टर। तो अभी हम लोग बिजनेस पेज आया, ठीक है। बिजनेस पेज में आप देखना बिजनेस समरी है, बोनस है, रिपोर्ट्स है और KYC वेरिफिकेशन है। अभी मुझे KYC वेरिफिकेशन करना आपका या तो आपका डाउनलाइन का, तो वहाँ पर आप KYC वेरिफिकेशन में क्लिक करना। आपको क्लिक करते ही आपको क्या करना है, एक कॉलम आएगा, उसमें आपको एम सी ए नंबर लिखना पड़ेगी। यहाँ पर मेरा KYC अप्रूव है इसीलिए नहीं दिखा रहा है, तो वहाँ पर आपको एम सी ए नंबर लिखना पड़ेगी। लिखने के बाद दो तरीका से हम लोग अप्रूव कर सकते हैं, ठीक है, दो तरीका से, एक हो रहा है मैनुअल, एक हो रहा है ओ टी पी। तो ओ टी पी अगर जाएगा आपका ही रजिस्टर्ड मोबाइल में ओ टी पी आएगा, आ, उसे तुरंत लेके फिर आपको लिखना है। और दूसरी तरीका से है मैनुअल। तो मैनुअल जैसा KYC वेरिफिकेशन किए, क्लिक करने के बाद वहाँ पर एम सी ए नंबर लिखना है, फिर सबमिट करना है, फिर और एक बार आपको लिखना है अपना एम सी ए नंबर, फिर आपका ऑटोमेटिकली आ जाएगा कि आपकी KYC अप्रूव्ड हो चुका है।
तो इस तरह आपको वेरिफिकेशन करनी है, दो मिनट की काम है। सो फ्रेंड्स, आई होप आप uh, समझ गए कैसे आपको केवाईसी अप्रूव करनी है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, इस वीडियो के द्वारा आपको अच्छा एक जानकारी मिली और जिसे ये जानकारी नहीं है उन सबको आप इस वीडियो को शेयर करना और अपनी टीम में भी अपने डाउनलाइन को शेयर करना, जैसे खुद ही अपने आप अपना केवाईसी कंप्लीट मतलब केवाईसी को अप्रूव करने सीख जाते हैं, तो आपके टीम के लिए भी बहुत अच्छी रहेगी। थैंक यू फ्रेंड, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करो, शेयर करो और पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगी आपका, नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगी पैन कार्ड क्यों ज़रूरी है, पैन कार्ड सबमिट करना क्यों ज़रूरी है। Okay friend, thank you.